अल्लाह के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। हमसे कुछ गलतियां बहुत ही आम हो गई है। कुछ गलतियां हम जाने अनजाने में करते हैं, तो कुछ गलतियां हम जानबूझकर करते हैं। कुछ गलतियां तो इतनी आम हो गई है कि अब हम उसे गलती मानने को भी तैयार नहीं रहते। जैसे कि हम अल्लाह को अल्लाह मियाँ कहते। अल्लाह सभी रिश्तों से पाक है, तो वो किसी का मियाँ कैसे हो सकता? इसलिए हमने अल्लाह मियाँ कहे कर गुनाहगार नहीं होना चाहिए। इसी तरह हम सरकार दो कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उम्मी इस अल्फाज का इस्तेमाल करते। उम्मी का मतलब अनपढ़ गवार है, और अफसोस की बात, हम इसी मतलब से उम्मी का इस्तेमाल करते। जब उम्मी का इस्तेमाल करने से मना किया जाता तो जवाब देते कि अल्लाह खुद कुरान में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी कहता है, तो हमने कहा तो क्या फ़र्क पड़ता है? अरे मेरे नादान साथी, अल्लाह अल्लाह है, उसके इल्म के सामने हम सभी उम्मी हैं। वो किसी को उम्मी कहे या और कुछ कहे, उसकी मर्जी। क्या हम उस रसूल अल्लाह को उम्मी कहेंगे जिस रसूल अल्लाह पर कुरान पाक नाजिल हुआ? वो कुरान पाक जिसमें कायनात के सभी उलूम को यानी ज्ञान को शामिल किया गया है। आओ आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि उम्मी का मायना आम लोगों के लिए और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कैसे और क्यों अलग अलग है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी कहा है। कुछ टिप्पणीकारों ने गलत तरीके से उम्मी का मतलब लिया है। उन्होंने इस विशेषण का मतलब लिया अनपढ़, बिना पढ़ा लिखा। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उम्मी का मतलब अनपढ़, बिना पढ़ा लिखा लेना, यह एक गलत और गुमराह नजरिया है। शब्द उम्मी ओम के मूल शब्द से आया है, जिसका अर्थ है माँ, जड़ या असल। उस समय के अरब लोग अपने आप को बयान करने के लिए उम्मी इस अल्फाज का इस्तेमाल किया करते थे, क्योंकि तालीम हासिल करने का कोई बाकायदा निजाम नहीं था। इसलिए जिस शख्स को उस समय के रिवायती तरीकों से तालीम नहीं मिलती थी, उसे उम्मी कहा जाता था। हालांकि पैगंबर मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में ये सच है कि उनके पास कोई रस्मी तालीम नहीं थी, उन्हें किसी टीचर ने नहीं सिखाया था। फिर भी वो उम्मी नहीं थे, क्योंकि अल्लाह ने उन्हें तमाम मानव जाति के लिए भेजे जाने वाले आखिरी पैगंबर बनाने का फैसला किया था। उन पर कुरान पाक नाजिल करना था, वो कुरान पाक जिसमें कायनात के सभी उलूम को यानी ज्ञान को शामिल किया गया है। फिर अल्लाह उन्हें उम्मी कैसे रखता, सीखने सिखाने के आम तरीकों तक ही लिमिटेड कैसे रखता? इसलिए खुद अल्लाह ताला ने उन्हें तालीमी याफ्ता यानी शिक्षित बनाया। कुरान पाक में कहा गया है, यह वही है जिसने कुरान की तालीम दी है, उसने इंसान को बनाया है, उसने उन्हें अक्लमंदी की तालीम सिखाई है। 55 रेशियो टू माइनस चार। सभी स्कॉलर्स मानते हैं कि यह आयत पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही है। इस आयत से ये साबित हो गया कि खुद अल्लाह ताला ने अपने हबीब को कुरान और अक्लमंदी की तालीम सिखाई है।
जैसा कि हमने पहले देखा है, कुरान ये कायनात के सभी उलूम को शामिल करने वाली किताब है। इसलिए पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अज्ञानी या अनपढ़ व्यक्ति नहीं थे, बल्कि खुद अल्लाह ताला की तरफ से तालीमी याफ्ता थे। अभी भी तुम्हारे दो सवालों के जवाब बाकी है। मेरे साथियों, आपको ये जानकारी अच्छी लग रही होंगी तो channel को subscribe करो, इस वीडियो को लाइक और share जरूर करो। एक सवाल मन में ये भी उठता है कि अल्लाह ताला ने पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छे से अच्छे टीचर से क्यों नहीं सिखाया? मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि तुम जानते हो, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कायनात के सभी उलूम का इल्म दिया है। अब तुम ही बताओ, ऐसा महारत वाला टीचर कहाँ मिलता? कायनात के सभी उलूम का इल्म हासिल करने कितने साल बीत जाते? अल्लाह तो अल्लाह है जिसने ये काम चुटकी में कर लिया। दूसरी बात यह भी है कि अगर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई टीचर होता तो हमें उनसे ज्यादा उनके टीचर यानी गुरु की ताजीम करना पड़ती। अल्लाह ताला को ये कतई बर्दाश्त नहीं था कि उसके हबीब से बढ़कर किसी और की ताजीम हो। अल्लाह ताला अपने बाद सिर्फ और सिर्फ अपने हबीब की ताजीम चाहता है। अल्लाह अपने हबीब से इतनी बेपनाह मोहब्बत रखता है कि वो अपने और अपने हबीब के बीच किसी और को आने ही नहीं देना चाहता है। इसलिए तो उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम रखा ताकि दुनिया वाले उनसे ज्यादा उनके माँ बाप की ताजीम ना करे। अब दूसरा सवाल मन में ये भी उठता है कि अल्लाह ताला ने पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया ई एतबार से उम्मी क्यों रखा? हमारा मजहब इस्लाम आदम अलैहिस्सलाम से चलता आ रहा है। तकरीबन एक लाख पच्चीस हजार पैगंबर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले आ चुके हैं। हजरत मूसा अलैहि सलाम पर तौरात, हजरत ईसा अलैहि सलाम पर इंजील और हजरत दाऊद अलैहि सलाम पर ज़बूर, ये आसमानी किताबें भी उतारी गई। इन्हीं किताबों का बहुत सारा इल्म मॉडिफाइड करके हमारे कुरान शरीफ में भी आता है। अगर हमारे पैगंबर मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया एतबार से उम्मी नहीं होते तो हम शक करते इन इन किताबों में से ये ये बातें चुराई गई है। इसलिए हमारे पैगंबर मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया एतबार से उम्मी रखे गए। तो मेरे साथियों, अब तुम्हें अच्छे से समझ गया होगा कि हमारे पैगंबर मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी होते हुए भी उम्मी नहीं है। तो हमें अच्छे से याद रखना चाहिए कि आम लोगों के लिए जब उम्मी ये अल्फाज यूज होता है तब इसका मतलब अनपढ़ या गवार होगा। लेकिन पैगंबर मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जब जब ये अल्फाज का यूज होगा तब तब उम्मी का मतलब होगा खुद अल्लाह ताला ने तालीमी याफ्ता बनाया हुआ। यही बात हमें याद रखना है, वरना हमसे पैगंबर मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में बहुत बड़ी गुस्ताखी हो जाएंगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ये ईमान की शर्त है।
अल्लाह ने जिसे अपना हबीब बनाया है, उनके शान में गुस्ताखी अल्लाह कतई बर्दाश्त नहीं करता। आओ हम सब मिलकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत रखने की तौफीक अता फरमा। आमीन, सुम्मा आमीन।